टी शर्ट एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसकी डिमांड आज भी है और फ्यूचर में भी रहने वाली है। तो ऐसे में आप अगर चाहते हो tshirt business शुरू करना तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। आज की वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस सिखाऊंगा कि कैसे जीरो से लेके एकदम लास्ट स्टेप तक कैसे आप एक tshirt business शुरू कर सकते हो। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये हमारी एक ऑनलाइन बिजनेस सीरीज होने वाली है जहां पे एक एक बिजनेस को सिंपल भाषा में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप उसको शुरू कर सकते हो। उससे पहले मैं अपने बारे में बोलूँ तो मेरा नाम है प्रकाश। पिछले पांच साल से मैं डिजिटल मार्केटिंग फील्ड में हूँ। सौ से ज्यादा ब्रांड के साथ मैंने काम किया है। मेरा खुद का एक सॉफ्टवेयर है चैटबोट वंडर डॉट कॉम, साथ ही साथ मेरे कोर्सेस है और उसके साथ साथ कुछ डिजिटल प्रोडक्ट्स भी है जो मैं ऑनलाइन बेचता हूँ। तो मैंने आज तक जितना काम किया है, जो जो सीखा है, वो एक्सपीरियंस के अनुसार मैं आपको सारी चीजें सिखाने वाला हूँ। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। तो दोबारा आते हैं हमारे टॉपिक में। तो देखो, आप अगर tshirt business शुरू करना चाहते हो तो आपको आठ स्टेप फॉलो करना होगा। तो एक एक स्टेप को समझते हैं। तो सबसे पहला है डब्ल्यू आई सी यानी who is your customer. तो tshirt business शुरू करने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आखिर आपका कस्टमर है कौन। तो सबसे पहले आपको ये चूज करना पड़ेगा कि टी शर्ट आपको किसको बेचना है। तो देखो, मोस्टली एज के अनुसार मैं बोलूँ तो वो पांच टाइप की ऑडियंस होते हैं। सबसे पहला होता है दस से सत्रह साल के लोग। ये ऐसे लोग होते हैं, ऐसे बच्चे होते हैं जिनके पास पैसा नहीं होता है। सेकंड जो ऑडियंस है वो है अठारह से लेके चौबीस साल तक। मोस्टली ये जो एज ग्रुप है वो कॉलेज जाते हैं या फिर जॉब करते हैं। थर्ड जो ऑडियंस है वो है पच्चीस से लेके चौंतीस तक। अब देखो, ये जो लोग होते हैं ना, ये सारे के सारे जॉब करते हैं और इनके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। Then fourth जो ऑडियंस है वो है पैंतालीस से लेके चौवन तक। ये जो ऑडियंस होते हैं, ये जो टी शर्ट है सिंपली घर में पहनते हैं या फिर बाहर कहीं घूमने गए यानी टहलने गए मार्केट वगैरह में, ऐसे टाइम ये पहनते हैं। Then आता है फिफ्थ ऑडियंस जो कि चौवन के एज से ज्यादा वाले होते हैं। इनको आप कुछ भी पहना दो, इनको बेचो ना बेचो कोई मतलब का नहीं है, तो इनको तो आप काउंट ही मत करो। तो जब भी आप tshirt business शुरू करोगे तो सबसे पहले आपको ये चूज करना पड़ेगा कि कौन से ऑडियंस को यानी कौन से एज ग्रुप को आपको प्रोडक्ट बेचना है। अगर आप tshirt business शुरू कर रहे हो तो जो सेकंड एज है और जो थर्ड एज है, इनको ही आप अपना टारगेट ऑडियंस बनाओ और ऐसे लोगों के ही अपना प्रोडक्ट आप सेल करो। आगे वीडियो में हम थोड़ी डिटेल में इसके बारे में बात भी करने वाले हैं। इसके साथ ही आपको चूज करना है अपना कॉम्पिटिटर। आपको देखना है आप जो एज ग्रुप चूज किए हो उनके लिए और कौन प्रोडक्ट बना रहे हैं, यानी आपका कॉम्पिटिटर कौन है, आपको वो देखना है और उनकी वेबसाइट में जाकर आपको फीडबैक चेक करना है कि आपका जो कस्टमर है वो क्या डिमांड कर रहा है, उसको कौन कौन से इशू आ रहा है और बीच में जो गैप पैदा हो रहा है आपको उसको फुलफिल करना है और उनके लिए आपको क्लोथ बनाना है। साथ ही साथ अपने कॉम्पिटिटर के आप डिजाइन वगैरह आप देख सकते हो किस टाइप का वो प्रोडक्ट बना रहा है। साथ ही साथ वहां से आप प्राइस वगैरह भी देख सकते हो कि वो कौन से प्राइस में प्रोडक्ट बेच रहा है, क्या मैं उसके प्राइस को टक्कर दे सकता हूँ, क्या उससे कम प्राइस में मैं प्रोडक्ट बना सकता हूँ। तो ये सारी चीजें आपको देखनी होगी। tshirt business में जो सेकंड स्टेप होता है वो होता है मटेरियल का। आपको मटेरियल चूज करना पड़ेगा। अब देखो, आप अगर tshirt business कर रहे हो तो इसमें बहुत टाइप के मटेरियल होते हैं, लेकिन तीन ऐसे मटेरियल है जो सबसे ज्यादा यूज होता है। सबसे पहला है कॉटन, जो कि काफी सॉफ्ट होता है, कंफर्टेबल होता है और ब्रीदेबल होता है। सेकंड जो मटेरियल है वो है कॉम्बैट कॉटन। ये नॉर्मल कॉटन से ज्यादा सॉफ्ट होता है, ज्यादा ड्यूरेबल होता है और काफी ज्यादा ये प्रीमियम लगता है। और जो थर्ड मटेरियल है वो है पॉलिस्टर। अब देखो, पॉलिस्टर जो है वो मोस्टली स्पोर्ट के लिए यूज होता है, यानी स्पोर्ट के जो टी शर्ट होता है उसके लिए यूज किया जाता है। ये काफी ज्यादा लाइट वेट होता है और साथ ही साथ इसकी जो प्राइस है वो भी आपको कम पड़ेगा। ये छोड़ के और भी मटेरियल आता है जैसे कि जर्सी फैब्रिक हो गया या फिर पीमा फैब्रिक हो गया, ये छोड़ के ऑर्गेनिक कॉटन है। तो इस टाइप के बहुत सारे आपको मटेरियल मिल जाएगा। बट ये चीज आपको खुद दुकान में जाके यानी ऑफलाइन होलसेल मार्केट में जाके आपको कपड़ा टच करके ये समझना होगा। बट देखो, जब भी आप मटेरियल चूज करो उससे पहले आप मटेरियल की साइकोलॉजी को समझो। तो क्या होता है मटेरियल की साइकोलॉजी, उसको हम समझते हैं। मान के चलो आप टी शर्ट का बिजनेस स्टार्ट किए हो और आपका जो टारगेट ऑडियंस है वो है दस से सत्रह साल की ऑडियंस। तो देखो, जो दस से सत्रह साल की ऑडियंस है उनके लिए जो टी शर्ट होती है मोस्टली उनके जो पेरेंट्स है वो चूज करते हैं। और जो पेरेंट्स है ना वो डिजाइन की तरफ ध्यान नहीं देते, वो ये देखते हैं कि मटेरियल अच्छा हो, कपड़ा अच्छा हो। तो अगर इस एज ग्रुप वाले को आप बेच रहे हो तो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि कपड़े का मटेरियल आपको अच्छा रखना पड़ेगा। वही अगर मैं सेकंड एज ग्रुप की बात करूं जो कि है अठारह से चौबीस साल तक, तो ये जो ऑडियंस है ये कपड़े के फैब्रिक में ज्यादा ध्यान नहीं देते। इनकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी होती है वो होती है डिजाइन। इनको चाहिए अच्छा डिजाइन क्योंकि ये कॉलेज में पहन के जाते हैं या फिर बाहर घूमने जाते हैं। तो आप अगर ऐसे एज ग्रुप को टारगेट करोगे तो आपको डिजाइन में ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। और अगर मैं बात करूं पच्चीस से लेके चौंतीस एज वालों का, तो ऐसे लोग जो है वो ऐसे कपड़ा दिखते हैं जो कि प्रीमियम लगे, क्योंकि इन लोगों को पार्टी में जाना रहता है या फिर ऑफिस वगैरह में जाना रहता है, तो जो प्रीमियम दिखता है वैसा प्रोडक्ट ये बाय करते हैं। तो आपको यहाँ पे प्रीमियम देखना पड़ेगा। तो ये होती है मटेरियल की साइकोलॉजी। आपको समझना पड़ेगा आपका ऑडियंस कौन है और उसके हिसाब से आपको फैब्रिक चूज करना पड़ेगा। थर्ड है क्रिएट अ ब्रांड। अब मान के चलो आप एक मॉल में गए हो, वहां पे मॉल में एकदम सामने में आपको एक शॉप दिखा और आप शॉप के अंदर चले गए और वहां जाके आपको दो टी शर्ट दिखा, दोनों व्हाइट कलर का है, एक ये वाला है और दूसरा ये वाला है। बट ये वाला जो इसकी क्वालिटी जैसी है, सेकंड वाले की क्वालिटी एकदम सेम है। इसकी प्राइस है तीन सौ रुपए, इसका प्राइस है तीन सौ बीस रुपए। लेकिन ये जो टी शर्ट है ये नॉर्मल टी शर्ट है, कोई भी ब्रांड का है। लेकिन ये जो टी शर्ट है ये है लिवाइस का, लेकिन हाँ इसका प्राइस तीन सौ बीस है और ये तीन सौ रुपए है। तो आप कौन सा बाय करोगे? मोस्टली लोग जो है वो तीन सौ बीस रुपए वाला बाय करेंगे क्योंकि ये ब्रांडेड है। हालांकि क्वालिटी वगैरह, कलर और साइज हर चीज सेम है, लेकिन ये ब्रांडेड है इसलिए लोग बीस रुपए इसको ज्यादा देना प्रीफर करेंगे। तो इसीलिए एक ब्रांड बनाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो बात आती है कि एक ब्रांड हम कैसे बनाएं। तो जब हम एक ब्रांड बनाते हैं तो सबसे पहले आपको एक नाम चूज करना पड़ता है। अब देखो, ब्रांड का जो नाम है वो अपने टी शर्ट के हिसाब से आपको रखना पड़ेगा। जैसे कि आप अगर नाम रखते हो अर्बन मंकी, जो कि पहले से एक ब्रांड है, तो अर्बन मंकी से हमको समझ आ जा रहा है कि इसके जो प्रोडक्ट्स होंगे वो फंकी होंगे। वही मैं बात करूं बेवकूफ डॉट कॉम का, आप मान के चलो आप बहुत ही एक ऑफिशियल टी शर्ट बना के सेल करते हो, तो क्या उसका नाम आप बेवकूफ डॉट कॉम रख पाओगे? बिल्कुल नहीं रख पाओगे। या फिर आप फंकी टी शर्ट वगैरह बेचते हो और उसका नाम आप मान्यवर रख पाओगे? नहीं रख पाओगे। मान्यवर एक ट्रेडिशनल नाम है जो कि कुछ इस तरह के क्लोथ के लिए जाना जाता है। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका जो प्रोडक्ट है और उसके लिए जो ऑडियंस है उसको वो नाम समझ आए। तो इसके लिए मैंने कंप्लीट वीडियो भी बनाया था, how to choose brand name, थोड़ी सी बड़ी है वो वाली वीडियो, इसलिए इसके साथ मैं अटैच नहीं कर रहा हूँ, तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वाला वीडियो देख लेना, उससे आपको बहुत अच्छे से ये आइडिया लग जाएगा कैसे आप अपने ब्रांड का नाम रख सकते हो, बहुत खुल के उसमें बात किया गया है। सेकंड जो आएगा वो आएगा रजिस्ट्रेशन। अब देखो, आप एक बार नाम चूज कर लिए ना तो आपको उसका रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि एकदम पहले ही आप उसका ट्रेडमार्क वगैरह ले लो, मैं ये बोल रहा हूँ कि एक नाम अगर आप चूज करते हो तो आपको देखना है कि फेसबुक में उस नाम से कुछ अकाउंट तो नहीं बना है, अगर नहीं बना है तो तुरंत बना लो। फिर आपको देखना है क्या उस नाम से कोई वेबसाइट खरीदा गया है, अगर देखते हो कि नहीं खरीदा गया है तो तुरंत बाय कर लो। अब बात आती है कि भाई वेबसाइट देखे कहा, तो उसके लिए एक होस्टिंगर नाम की एक वेबसाइट है, ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ठीक है, मैं बस आपको बता रहा हूँ। एक वेबसाइट है होस्टिंगर डॉट इन, वहां पे जाना, जाके सिंपली जो ब्रांड का नाम आएगा, जैसे कि मैं लिखता हूँ डीजी प्रकाश डॉट कॉम या फिर डीजी प्रकाश डॉट इन या फिर चलो डीजी प्रकाश टी शर्ट लिख देता हूँ। लिख के मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पे देखो बता दिया कि इस नाम से कोई डोमेन खरीदा नहीं गया है और ये अवेलेबल है। तो सिंपली मैं इसमें बाय में जाऊंगा और जाके इसको मैं बाय कर लूंगा। करीब करीब सात सौ आठ सौ रुपए मेरे को पड़ेगा और ये जो वेबसाइट है वो मेरे नाम पे आ जाएगा। उसके बाद ये वेबसाइट को कोई ऑपरेट नहीं कर पाएगा। तो ऐसे अगर कोई ब्रांड नाम आपके दिमाग में आता है तो सिंपली जाके उसको आप बाय कर लेना। मैं ऐसे बहुत सारे नाम पहले से लेके बैठा हूँ, जो भी मेरे दिमाग में आता है मैं उसको खरीद लेता हूँ, ठीक है। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप भी बाय कर सकते हो। बेसिकली ये अफिलिएट लिंक है तो मुझे भी कुछ पैसे मिलेंगे, साथ ही साथ आपको भी डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अफिलिएट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके आप बाय कर सकते हो। फोर्थ है टी शर्ट डिजाइन। अब देखो आप हर चीज कर लिए, उसके बाद आपको अपने टी शर्ट के डिजाइन में ध्यान देना पड़ेगा और इसके लिए आपको तीन चीज करना है। सबसे पहला है ट्रेंडी डिजाइन। तो देखो आपको ये समझना पड़ेगा कि मार्केट में कौन सा डिजाइन बहुत ज्यादा ट्रेंड में चल रहा है। जैसे कि मार्वल की कोई नई मूवी आ गई तो उस डिजाइन की आप टी शर्ट बना सकते हो, या फिर कोई भी वेब सीरीज के एक अच्छा डायलॉग चल गया तो उस डायलॉग को आप टी शर्ट के ऊपर डाल सकते हो, या फिर वेब सीरीज में कोई कैरेक्टर है जो कि बहुत ही अच्छा डिजाइनिंग वो टी शर्ट पहना है तो सिंपली उस डिजाइन को भी आप कॉपी करके अपने टी शर्ट में डाल सकते हो और उसको मार्केट में बेच सकते हो। तो आपको यहाँ पे क्रिएटिव होना है और आपको ये ध्यान रखना है कि अभी मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है। सेकंड है हायर इंटर्न। अब देखो डिजाइनिंग काम आप अकेले नहीं कर सकते हो, इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप कोई डिजाइनर को हायर करो जो कि आपकी नई नई डिजाइन में मदद कर सके और उसकी हेल्प से आप नए नए टी शर्ट डिजाइन बना के मार्केट में बेच सकते हो। थर्ड है टैगलाइन। आप अपना खुद का एक टैगलाइन बनाओ, जैसे रूपा ब्रांड के एक टैगलाइन है,
ये स्टाइल का मामला है, रूपा फ्रंटलाइन।
तो ऐसे ही आपको एक टैगलाइन बनाना है जिससे आपकी ऑडियंस आपको हमेशा याद रखे। फिफ्थ है मैन्युफैक्चरिंग और स्टॉक। देखो tshirt business में जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो पार्ट यही है। और मैं बात करूं पैसे का तो मैन्युफैक्चरिंग में ही आपका सबसे ज्यादा पैसा लगने वाला है, लेकिन ये बचाने के भी बहुत सारे तरीके हैं जो कि आपको मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहला है व्हाइट लेबल। अब देखो मार्केट में ना ऐसे बहुत सारे मैन्युफैक्चरर है जो कि टी शर्ट मैन्युफैक्चर करते हैं, तो आपको सिंपली उनके पास जाना है और उनको एक मिनिमम ऑर्डर देना है कि मुझे बीस टी शर्ट इस डिजाइन के चाहिए। तो सिंपली आप पांच टाइप का डिजाइन उनको दे दो और एक एक टी शर्ट का आप बीस प्रोडक्ट बना लो और सबसे पहले आप उसी से शुरुआत करो। अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो एक टी शर्ट में ऑलमोस्ट दो सौ रुपए लगेगा और एक डिजाइन का बीस बना लो तो चार हजार में आपका बीस टी शर्ट बन गया। तो ऐसे आपको पांच डिजाइन बनाना है तो करीब करीब पच्चीस तीस हजार के अंदर अंदर आपका एक अच्छा स्टॉक बन जाएगा। तो स्टार्टिंग बिजनेस में आपको इतना तो इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। हालांकि आप जाकर उनसे बात कर सकते हो, अगर हो सके तो वो मिनिमम ऑर्डर दस भी आपको बना के दे देंगे। लेकिन अगर आप ये नहीं करना चाहते तो और भी बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि है हायर टेलर्स। आप टेलर्स को अपने पास हायर कर सकते हो, दो तीन टेलर्स रख के उनसे आप टी शर्ट वगैरह बनवा सकते हो। बट देखो उसके लिए आपको मशीन खरीदना पड़ेगा, आपको स्पेस देना पड़ेगा, तो यहाँ भी आपकी थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट होने वाली है। साथ ही साथ आप उसको सैलरी भी पे करोगे, तो इसमें आपका अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होगा। बट जो पर टी शर्ट की कॉस्ट है वो मार्केट से काफी कम रेट में आपको मिलेगा। लेकिन आप अगर ये भी नहीं करना चाहते तो वो है थर्ड, जो कि है लोकल शॉप। आप लोकल शॉप में जा सकते हो, लोकल टेलर्स के पास जाके उनसे आप टी शर्ट बनवा सकते हो। बट इसमें दिक्कत ये आता है कि जो क्वालिटी होती है वो कम हो जाएगा, आपका कंट्रोल नहीं रहेगा क्वालिटी भी। ये तीन तरीके हैं जहां से आप स्टार्टिंग में मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर सकते हो। बहुत लोग करते हैं यार, कुछ मुश्किल काम नहीं है। एक दो बार आप जब जाओगे, काम जब शुरू करोगे तो आपके लिए ये चीजें आसान हो जाएगी। और जितना आप सोचोगे ना, जितना ज्यादा आप रिसर्च करोगे उतना ज्यादा आपके लिए टफ हो जाएगा। सीधा चले जाना शॉप में, सीधा टी शर्ट बना लेना तो वो ज्यादा ईजी है। आप जितना मार्केट में सर्च करोगे, यूट्यूब वीडियोस देखोगे, आपको धीरे धीरे वो काम उतना ही हार्ड लगता जाएगा। तो स्टार्टिंग में खुद ही को एफर्ट डालना पड़ेगा। सिक्स है पेमेंट। अब देखो, आप अगर ऑनलाइन प्रोडक्ट बेच रहे हो तो आपको पेमेंट भी तो लेना पड़ेगा ना, तो आप पेमेंट कैसे लोगे? उसके मोस्टली दो तरीके होते हैं। सबसे पहला है पेमेंट गेटवे। मार्केट में तो बहुत सारे पेमेंट गेटवे है, जैसे कि रेजर पे हो गया, कैश फ्री हो गया, या फिर कॉस्मोफीड हो गया। तो ऐसे पेमेंट गेटवे में आप पेज बना सकते हो और उसके बाद वहां पे आप पेमेंट ले सकते हो, जिसमें कुछ गेटवे के चार्जेस वगैरह होते हैं, दो परसेंट होते हैं, किसी में दस परसेंट होते हैं। तो उसके ऊपर आप थोड़ा सा रिसर्च कर लेना। हालांकि उसके ऊपर पहले से वीडियो बना है, आप सिंपली सर्च करना डीजी प्रकाश पेमेंट गेटवे, तो बहुत सारे वीडियो आपको वहां पे दिख जाएगा। तो ये चीज आप कर सकते हो, बट उसके लिए आपके पास थोड़ा समय होना चाहिए क्योंकि रिव्यू में थोड़ा बहुत टाइम लगता है। तो इनिशियल काम आप सेकंड ऑप्शन चूज कर सकते हो जो कि है मोबाइल एप्स। फोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, तो यहाँ से भी आप स्टार्टिंग में पेमेंट ले सकते हो। अपने कस्टमर को कन्विंस कर सकते हो कि यार मेरा ये स्टार्टअप है तो अभी मेरे पास पेमेंट गेटवे नहीं है, सिंपली आप मेरे को फोन पे कर दीजिए, मैं अब तक प्रोडक्ट पहुंचा दूंगा। ठीक है, तो पेमेंट के दो तरीके हैं जो कि बहुत ही ज्यादा ईजी है और इनिशियल टाइम्स में आप इसको यूज कर सकते हो। स्टार्टिंग में एकदम आप ना हंड्रेड परसेंट बिल्ड मत कर दो कि एकदम हंड्रेड परसेंट होगा तभी मैं मार्केटिंग करूंगा, नहीं है भाई, ऐसा नहीं है। स्टार्टिंग में आपको जुगाड़ लगाना पड़ेगा, धीरे धीरे चीजें बनती जाएगी। ठीक है, तो स्टार्टिंग में आप ये चीजें कर सकते हो। हालांकि देखो बहुत लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि यार मेरे पास स्टॉक ना रहे, मैं किसी और का भी स्टॉक बेचूं, तो उसको बोलते हैं रीसेलिंग बिजनेस। ठीक है, एक होलसेलर रहेगा, होलसेलर से मैं प्रोडक्ट की इमेजेस लिया और मैं सोशल मीडिया में शेयर किया, जब ऑर्डर आया तो होलसेलर ही आपके कस्टमर तक प्रोडक्ट भेज देगा और आपको आपका मार्जिन they देगा, तो इसको बोलते हैं रीसेलिंग बिजनेस। आप ये चीज भी कर सकते हो, स्टार्टिंग में आप ये कर सकते हो। और बहुत लोग आप में से ऐसे लोग हैं जो इसको कर रहे हैं और इसके ऊपर हमारा एक पूरा कंप्लीट कोर्स भी है रीसेलिंग बिजनेस के ऊपर, जहाँ पे मैंने ये आपको सिखाया है कि कैसे बिना स्टॉक का आप होलसेलर से प्रोडक्ट लेके यानी प्रोडक्ट की इमेजेस लेके आप मार्केट में बेच सकते हो और पैसा कमा सकते हो। इवन कोर्स के अंदर मैंने होलसेलर्स का नंबर भी आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो उस कोर्स को अगर आपको लेना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप कोर्स को ले सकते हो, रीसेलिंग बिजनेस सीख सकते हो और घर बैठे ही पैसा कमा सकते हो विदाउट कोई स्टॉक लिए। ठीक है, तो ये भी बहुत अच्छा तरीका है। पता नहीं मैं कोर्स के बारे में बीच में क्यों बोल रहा हूँ, मैं नहीं बोलने वाला था, बट मुझे लगा ये बोलना चाहिए तो मैंने बोल दिया। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको अगर कोर्स ज्वाइन करना है कर लेना, बहुत अच्छा कोर्स है और डेफिनेटली उससे आप रीसेलिंग बिजनेस सीख जाओगे और घर से ही बहुत अच्छा पैसा कमा पाओगे, जहाँ पे आपको शिपिंग वगैरह करने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन आप अगर tshirt business स्टार्ट करते हो तो जो सेवन पॉइंट है तो वो है पैकेजिंग और शिपिंग। जब भी आपके पास ऑर्डर आएगा तो उसके बाद आपको और दो प्रोसेस करना पड़ेगा। सबसे पहला है पैकेजिंग। आपको देखो टी शर्ट के लिए बहुत ही अच्छा पैकेजिंग यूज करना पड़ेगा, क्योंकि जितना अच्छा पैकेजिंग रहेगा आपके कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंचने के बाद आपकी उतनी अच्छी ब्रांडिंग होगी। तो उसके लिए बहुत सारे पेपर बैग मिलता है जो कि मार्केट में होलसेल मार्केट में जाओगे तो आपको मिल जाएगा, काफी कम रेट में मिलता है। हालांकि अमेजन डॉट कॉम में भी मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कुछ इस तरह के प्रोडक्ट होते हैं वो आपको मिल जाएगा, बट प्राइस थोड़ा सा हाई होता है। तो इनिशियल टाइम आप अमेजन से मंगा सकते हो, जब थोड़ा बहुत आपका ऑर्डर आता है उसके बाद आप ऑफलाइन मार्केट में जाओगे तो वहां पे आपको मिल जाएगा। और एक बार पैकिंग हो गया उसके बाद करना है आपको शिपिंग। तो शिपिंग भी बहुत ही ज्यादा आसान होता है। आपको सिंपली क्या करना है, अपने कस्टमर का डिटेल लेना है लेने के बाद उसका एक प्रिंट आउट निकालना है और निकाल के सिंपली आप पैकेज के ऊपर चिपका सकते हो। अगर आपके पास प्रिंटर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो कोई भी फोटोकॉपी शॉप के दुकान में जाओगे वो आपको प्रिंट आउट निकाल के दे देगा। सिंपली उसको चिपकाना, ले जाके सिंपली कुरियर ऑफिस चले जाना, वो वेट हिसाब से आपसे पैसा लेगा, उसके ऊपर एक ट्रैकिंग नंबर लगा देगा और एक ट्रैकिंग नंबर आपको दे देगा। सिंपली वो ट्रैकिंग नंबर आपको अपने कस्टमर को दे देना है, जिससे वो पैकेज कहाँ पे है वो इजीली ट्रैक कर पाएगा। स्टार्टिंग में लोग इसमें भी थोड़ा बहुत घबराते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है, एक बार आप जाओगे तो आपके लिए भी ये ईजी हो जाएगा। लेकिन देखो जो ईजी नहीं है वो है मार्केटिंग। हर चीज तो आप कर लोगे लेकिन प्रोडक्ट आप ही को बेचना है और बेचने के लिए आपको आनी चाहिए मार्केटिंग, क्योंकि आप मार्केटिंग करोगे उसके बाद ही ऑर्डर आएगा और उसके बाद ही आपको सारे प्रोसेस करने हैं। तो टी शर्ट के लिए हम मार्केटिंग कैसे करें उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है जो कि आप बाजू में देख सकते हो। तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि टी शर्ट की मार्केटिंग कैसे करें। हालांकि मैं इस वीडियो में ही जोड़ने वाला था बट वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, तो आप ये बाजू वाली वीडियो देख लेना जहाँ पे आपको टी शर्ट की मार्केटिंग करना सिखाया गया है। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो डेफिनेटली यार एक लाइक कर देना, उससे होगा ये कि हमें कुछ ज्यादा इंगेजमेंट मिलेगा, यानी कुल मिला के मेरा ही फायदा होगा। तो मेरे फायदे के लिए भी आप थोड़ा सा हेल्प कर सकते हो। और अगर आप सब्सक्राइब भी नहीं किए हो तो वो भी आप कर दो। तो मिलेंगे हम एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye, take care.